Students, welcome to Navankur Digi Lessons.
आज का हमारा टॉपिक है विविध प्रश्नावली दो। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। खान क्या काम करता था? खान हींग बेचने का काम करता था। मिसाइल मैन के नाम से कौन प्रसिद्ध है और क्यों? मिसाइल मैन के नाम से डॉक्टर अब्दुल कलाम प्रसिद्ध हैं। वे भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति हैं। उन्होंने अग्नि मिसाइल का निर्माण किया। सुभाष चंद्र बोस ने मांडले ज़िले से किसको पत्र लिखा था तथा उसमें किस विषय पर चर्चा की थी? सुभाष चंद्र बोस ने मांडले जेल से एनसी केलकर के नाम पत्र लिखा था। उस पत्र में सुभाष चंद्र बोस ने चर्चा की थी कि इसी जेल में लोकमान्य तिलक ने सुप्रसिद्ध गीता भाष्य लिखा था, जहां उन्हें छह वर्ष तक रखा गया। लोकमान्य तिलक ने अपने बहुमूल्य जीवन की इस अवधि में कितनी पीड़ा सहन की थी। जेल जीवन में पिछली आदतें छोड़ना पड़ती हैं तथा स्वयं को स्वस्थ और स्फूर्तिवान बना, सॉरी, स्फूर्तिवान रखना पड़ता है। तात्या कौन थे तथा वे किसके सहयोगी थे? तात्या सन अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी थे और वे झांसी की महारानी लक्ष्मीबाई के एक सहयोगी थे। हमारे प्रदेश में कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान हैं? हमारे प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित हैं। सबसे पहला प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान कान्हा, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान शिवपुरी, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान होशंगाबाद जिले का, संजय राष्ट्रीय उद्यान हमारे प्रदेश के सीधी जिले और छत्तीसगढ़ राज्य के सरगुल, सरगुजा जिले तक फैला हुआ है। इंदिरा प्रियदर्शनी पेंच राष्ट्रीय उद्यान सिवनी, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, टाइगर रिजर्व क्षेत्र पन्ना और छतरपुर जिलों तक फैला हुआ है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान हमारे प्रदेश की राजधानी भोपाल में है। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जिला मंडला, इसमें वनस्पति जीवाश्मों को संरक्षित किया गया है।
गौरैया के विषय में पाँच वाक्य लिखिए। गौरैया कच्ची मिट्टी की दीवारों के ऊपर डाले गए छप्परों में घास और पत्तों से अपना घोंसला बनाती है। उसकी आँखें अति सुंदर और नीलम मणि के समान होती हैं। गौरैया अति फुर्तीली गति से इधर उधर फुदकती रहती है। कभी मटके की गर्दन पर तो कभी अगनी पर चहचहाती हुई चंचल गति से इधर उधर चहकती फिरती है। गौरैया सरसर करती हवा में तैरती हुई उठती जल की लहरों के पानी से अपनी प्यास बुझाती है। नींव का पत्थर कौन है तथा क्यों? नींव का पत्थर मुंदर है, जो महारानी लक्ष्मीबाई की सहेली है। उसने स्वराज्य की स्थापना की भूमि तैयार करने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी। किसने किससे कहा? ऐसी बात मत कहो अम्मा, बेटे को भी क्या कभी माँ से डर हुआ है। ये बात किसने किससे कही थी? हींग वाला खान ने सावित्री से कहा। आज हमें स्वामी भक्त से ज़्यादा देशभक्तों की आवश्यकता है। ये बात लक्ष्मीबाई ने तात्या से कहा। स्वराज की लड़ाई स्वराज मिलने पर ही शांत हो सकती है। ये बात किसने किससे कही थी? महारानी लक्ष्मीबाई ने अपने सरदार रामचंद्र से। राष्ट्रीय उद्यान कौन बनाता है दीदी? ये बात हरमिंदर नामक छात्र ने अपनी शिक्षिका श्रीमती संध्या से कही थी। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। सफेद बाघ खालिस्तान राष्ट्रीय उद्यान में है। सफेद बाघ कौन से राष्ट्रीय उद्यान में है? बांधवगढ़। <coughs> सॉरी, सबसे तेज दौड़ने वाला प्राणी खालिस्तान हमारे देश से पूरी तरह विलुप्त हो गया। सबसे तेज दौड़ने वाला कौन सा प्राणी है जो कि हमारे देश से पूरी तरह विलुप्त हो गया है? चीता। डॉक्टर कलाम फुर्सत के क्षणों में खालिस्तान बजाते थे। डॉक्टर कलाम फुर्सत के क्षणों में क्या बजाते थे? रुद्र वीणा। मेरे मटमैले आँगन में खालिस्तान गौरैया। मेरे मटमैले आँगन में गौरैया क्या कर रही है? फुदक रही है। मेरे मटमैले आँगन में फुदक रही गौरैया। भाव स्पष्ट कीजिए।
पैसों के लिए विदेश नहीं जाऊंगा, भविष्य संवारने के मोह में देश सेवा का अवसर हाथ से जाने नहीं दूंगा। डॉक्टर अब्दुल कलाम ने देश सेवा के लिए अपने आदर्श को स्पष्ट करते हुए कहा कि वे धन प्राप्त करने की इच्छा से विदेश जाना पसंद नहीं करते हैं। इस तरह धन एकत्र करना ही भविष्य संवारना नहीं हो सकता, वह तो एक मोह मात्र ही है। अतः देश की सेवा करने का जो मुझे अवसर प्राप्त हुआ है उसे मैं अपने हाथ से निकलने नहीं दूंगा। जो कुछ करना है उठो करो जुट जाओ, जीवन का कोई क्षण मत व्यर्थ गंवाओ। जो भी कुछ करना है उसे तुरंत कर डालने के लिए संगठित रूप में उठ बैठो और अपने जीवन का कोई भी क्षण व्यर्थ मत गंवाओ। समय बहुत मूल्यवान होता है। मोहन मुख रिस की ये बातें जसुमति सुन सुन रीझे। उत्तर, बालक कृष्ण के मुख से क्रोध भरी इन सभी बातों को सुन सुनकर माता यशोदा बहुत प्रसन्न होती हैं। मैंने अपना नीड़ बनाया तिनके तिनके चुन चुन। कवि कहता है कि मैंने भी एक एक तिनका चुन चुन कर अपना घोंसला उसी प्रकार बनाया है जिस प्रकार इस गौरैया ने दीवार के छप्पर में। हमारे युवकों को सपने देखने ही चाहिए, सपनों को विचारों में बदलना चाहिए। डॉक्टर कलाम कहते हैं कि हमारे देश के युवकों को सपने देखने चाहिए। ये सपने वे कल्पनाएं हैं जिन्हें विचारों का रूप देना है और उन विचारों के अनुसार कार्य करना चाहिए। वाक्यों में प्रयोग कीजिए। मुहावरे, नींद खुलना। मोहन की नींद अब तो खुल जानी चाहिए क्योंकि उसकी असफलता का कारण उसकी लापरवाही। नाक कटना। रामशरण एक इज्जतदार वकील है, उसके लड़के आवारा बन चुके हैं। उनके कारनामों से तो वकील साहब की नाक ही कट गई है। आँख का तारा। आशीष इकलौता पुत्र होने से अपने माँ बाप की आंखों का तारा है। नौ दो ग्यारह। सिपाही को आते देख सड़क पर इकट्ठी भीड़ के लोग नौ दो ग्यारह होने लगे।
श्री गणेश करना। हम चाहते हैं कि अपने व्यवसाय का श्री गणेश अब कर देना चाहिए। प्राण मुरझा जाना। अपनी परीक्षा का परिणाम अच्छा ना होने से रविंद्र के प्राण मुरझा गए। शब्द अन्वेषक, दुश्मन, तलवार, अधिकार, वीरगति, शहीद, वैज्ञानिक। विज्ञान के क्षेत्र में अन्वेषक अन्वेषण कर रहे हैं। हमारे देश की सीमाओं पर दुश्मन की गतिविधियां देश में अस्थिरता पैदा कर रही हैं। महाराणा प्रताप की तलवार सूरज की किरणों की भांति दमकती थी। हमें अपने अधिकार के साथ साथ अपने कर्तव्य का भी ध्यान रखना चाहिए। कारगिल युद्ध में भारतीय फौज के अनेक वीर सैनिकों ने वीरगति प्राप्त की। देश की आज़ादी की रक्षा में हुए शहीद सदैव स्मरण किए जाएंगे। भारतीय वैज्ञानिकों ने उच्च कोटि की खोजें की हैं। दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। गुरु शिष्य में समास है अव्ययीभाव, बहुव्रीहि, द्वंद्व। कौन सा समास है? द्वंद्व। समाज में एक प्रत्यय लगाने पर शब्द बनता है सामाजिक, सामाजिक, सामुदायिक। कौन सा शब्द बनता है? सामाजिक। परिधान शब्द में उपसर्ग है पा, पर, परि। कौन सा है? परि। परिधान शब्द में उपसर्ग है पा, पर, परे। कौन सा है? परि। नदी शब्द का पर्यायवाची है सरिता, गंगा, आकाश। क्या है? सरिता। जिस समास में एक पद विशेषण और दूसरा पद विशेषज्ञ होता है उसका नाम है द्विगु, कर्मधारय, द्वंद्व। कर्मधारय। निम्नांकित में से अनुप्रास अलंकार का उदाहरण। मैया मोही दाऊ बहुत खिजायो, दाऊ कभू न कीजे, बैठे जाए मथनिया के ढिंग। इसमें कौन से में है? मैया मोही दाऊ बहुत खिजायो। आग का तत्सम शब्द है अग्नि, अग्नि, अगन। कौन सा है? अग्नि। दूध का तत्सम शब्द है दूध, दुग्ध, दुग्ध। क्या है? दुग्ध। निम्नांकित शब्दों की वर्तनी शुद्ध कीजिए। प्रक्षेपण, कीर्तिमान, भाष्यकार, सांत्वना, विश्रांति, सांप्रदायिक, विश्वविख्यात, स्वराज्य। निम्नांकित शब्दों में भेद समझाते हुए एक एक वाक्य बनाइए। पिता, पीता, सुना, सूना, हंस, हंस।
पिता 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 ने पुत्र को विद्यालय भेजा, वह रात को दूध पीता था। सुन, सुना। हमने सुना कि वे सूने घर में घुस आए थे। हंस हंस। उसकी हंस जैसी चाल देखकर हम सब हंस दिए। अनु तथा आ उपसर्ग लगाकर शब्द बनाइए। शरण शासन करण चर क्रम रूप गमन। अनुसरण, अनुशासन, अनुकरण, अनुचर, अनुक्रम, अनुरूप, अनुगमन। रक्षण, गमन, कर्षण, जन्म, चरण, जीवन, रोहण, वरण। इसमें क्या होगा? आरक्षण, आगमन, आकर्षण, आजन, आचरण, आजीवन, आरोहण, आमरण। निम्नलिखित वाक्यों में कारक चिन्ह की पहचान कर लिखिए कि वह किस कारक का वाक्य है। मध्य प्रदेश देश का अग्रणी प्रांत है। ये कौन सा है? संबंध कारक। अब्दुल कलाम के लिए दो रास्ते थे, संप्रदान कारक। राष्ट्रीय उद्यान में खेती करना मना होता है, अधिकरण कारक। लोकमान्य तिलक ने गीता भाष्य ग्रंथ का प्रणयन किया, कर्ता कारक व संबंध कारक। नीचे कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं, उनमें विराम चिन्ह नहीं है, इनमें यथास्थान विराम चिन्ह लगाकर पुनः लिखिए। मेरे देखते देखते क्या से क्या हो गया जूही। झांसी, कालपी, ग्वालियर कहाँ से कहाँ पहुँच गई। जब खान ने हींग तौलकर पुड़िया बनाकर सावित्री के सामने रख दी, तब सबसे छोटे बच्चे ने पुड़िया उठाकर खान के पास फेंकते हुए कहा, ले जाओ, हमें नहीं लेना है, चलो माँ, भीतर चलो। बांधवगढ़ उमरिया ज़िले में स्थित है। उमरिया के अलावा रीवा, शहडोल, जबलपुर और कटनी नगरों से भी यहाँ के लिए बसें मिलती हैं। सही जोड़ी मिलाई, जिसके आने की तिथि मालूम ना हो वो कौन कहलाता है? अतिथि। जिसके दस आनन है, आनन मीन्स सिर, जिसके दस सिर है वो कौन है? दस आनन। रावण। जो बहुत बोलता हो, जो ज़्यादा बोलता है उसको हम क्या बोलते हैं? बाचाल।
जो पढ़ना लिखना जानता है वो क्या कहलाएगा? साक्षर। जो संगीत जानता है वो कौन होगा? संगीतज्ञ। जिसका उदर लंबा है, जिसका पेट लंबा है, वो कौन है? लंबोदर। अपने शब्दों में लिखिए। क्या संघर्ष करने से सफलता मिलती है? हाँ, संघर्ष करने से सफलता अवश्य मिलती है। डॉक्टर अब्दुल कलाम का जीवन आपको क्या प्रेरणा देता है? अपने विचारों को क्रिया में बदलने, आशावान बनने, वचनबद्धता का गुण विकसित करने की प्रेरणा मिलती है। आपको कौन सी कविता अच्छी लगती है? कारण सहित लिखिए। मुझे गौरैया कविता अच्छी लगती है। इसकी भाषा सरल, सरस और समझ में आने वाली है। प्रकृति का चित्रण सरल भाषा शैली में किया गया है। कवि ने अंत में अपने दार्शनिक दृष्टिकोण को भी स्पष्ट कर दिया है। Thank you students.